स्वर विज्ञान का यह प्रयोग जो आपको दिलाएगा कर्ज से मुक्ति। जी हाँ, आज का यह प्रयोग आपको कैसे भी कर्ज से छुटकारा दिला सकता है। आपको यह प्रयोग महीने में एक बार और तीन महीने से ज़्यादा नहीं करना। लेकिन आपको बता दें, यह प्रयोग केवल आपको कर्ज से मुक्ति दिलाने के लिए है। कहने का अर्थ है कि यह पैसे के भंडार भरने जैसा कोई काम नहीं करेगा, बस आपको कर्ज से मुक्त कराने के रास्ते मौके बना कर देगा। आजकल बहुत से लोग कर्ज में इतने ज़्यादा घिरे हुए हैं कि वो स्ट्रेस, टेंशन में आकर अपनी ज़िंदगी दांव पर लगा देते हैं। यह प्रयोग आपको मात्र तीन महीने करना है और तीन बार ही करना है। तो चलिए जानते हैं इसको कब, कैसे, किस समय और क्या-क्या सामग्री लेकर करना है। देखिए, इसके लिए आपको एक मिट्टी का बना बड़ा वाला दिया लेना है। दिया इतना बड़ा हो कि उसमें कम से कम चार सौ ग्राम तिल का तेल आ जाए। दूसरा, आपको पांच काली मिर्च लेनी है। तीसरा, आपको लेने हैं काले तिल और चौथी चीज़ लेनी है काली उर्द। आपको इस दिए में तिल का तेल कर लेना है और काली मिर्च इसी दिए में डाल देनी है। काले तिल पांचों उंगलियों से जितने पकड़ में आ जाएं उतने लेकर इसे दिए में डाल देने हैं। ऐसे ही काली उर्द भी दिए में डाल देनी है। अब इस दिए को अपने घर की पश्चिम दिशा में ले जाकर रख देना है। ध्यान दीजिए, वेस्ट डायरेक्शन यानी पश्चिम दिशा। आपको ये अपने घर के पश्चिम दिशा में रख देना है। अब इसके बाद आपको अपना स्वर चेक करना है। स्वर कैसे चेक करें, कैसे जानें कि कौन सा स्वर चालू है, तो आप हमारे चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट चेक कर लें। वहाँ हमने कई वीडियोस में बताया हुआ है कि कैसे आप अपने जागृत स्वर की पहचान कर सकते हैं। तो चंद्र स्वर, सूर्य स्वर दोनों में से जो भी आपका चालू हो उस स्वर से लंबी सांस अंदर खींचें और सांस को अंदर ही रोक लें। अब मन ही मन बोलें कि हे शनिदेव, मेरे ऊपर जो ये इतनी बड़ी कर्ज की विपत्ति आ खड़ी हुई है, इसको इस दिए के माध्यम से जलाकर भस्म कर दें। एक बार फिर सुन लीजिए, हे शनिदेव, मेरे ऊपर जो ये इतनी बड़ी कर्ज की विपत्ति आ खड़ी हुई है, इसको इस दिए के माध्यम से जलाकर भस्म कर दें। यह आपको इक्कीस बार बोलना है।
जब सांस ज़्यादा देर तक अंदर ना रोक पाएँ तब सांस छोड़कर फिर से चालू स्वर से सांस अंदर लेकर ये ही बोलना है। अच्छा होगा कि आप इक्कीस बार ही सांस लेवें और इक्कीस बार ही यह बात अपने मन में बोलें। साधकों, महीने में एक दिन और शनिवार को आपको ये करना है। फिर अगले महीने मतलब जब तीस दिन हो जाएं तब फिर शनिवार को दोबारा से ये करना है।
साधक को पश्चिम दिशा में रख देने के बाद आपको अपने सगुन में इसको जलाना है। मतलब आपको अपने जागृत स्वर से लंबी सांस अंदर खींचकर उसे अंदर ही रोककर दिए को प्रदीप्त कर देना है। बस आपका काम हो गया।
और जब यह दिया बुझ जाए तब आपको यह दिया किसी भी चौराहे पर ले जाकर पटक कर ज़मीन पर मारना है। अब आप यह अपने अनुसार किसी भी समय कर सकते हैं, इसमें कोई बंदिश नहीं। सुबह, दोपहर, शाम, रात कभी भी दिया जला सकते हैं और किसी भी समय चौराहे पर डालकर आ सकते हैं। ज़्यादा सही रहेगा कि रात के समय या बिल्कुल सुबह जब चौराहे पर कोई भी ना हो तब दिया फेंक कर आएँ। आप देखेंगे कि कैसे आपके रास्ते खुलते हैं, आपको अपॉर्चुनिटी मिलनी शुरू हो जाएंगी। कहीं ना कहीं से अपने आप ऐसे अवसर बनेंगे जिनसे आपके काम बनने लगेंगे। स्वर विज्ञान का यह प्रयोग ज़बरदस्त काम करता है। अगर आप कर्ज में डूबे हुए हैं, कर्ज पे कर्ज बढ़ता जा रहा है, तो आप ये ज़रूर करके देखें, आपको अवश्य लाभ मिलेगा। साधकों, हम आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर आपका कोई प्रश्न है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या आप हमसे टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। हमारी टेलीग्राम आईडी है sarvo sanatan one one. तो चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं जल्द ही एक और नई वीडियो के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। धन्यवाद। इसी प्रकार साथ में ना ही दवा है, दांत के रोग के साथ।
ना तो बहुत दिन तक स्वर विज्ञान से और अच्छे और अच्छे। का।